Hello friends, welcome to my knitting channel. मैं प्रमिला शर्मा आप लोग के लिए ये देखिए इस तरीके का लड्डू गोपाल की ड्रेस लेके आई हूँ। आज मैं आपको इस तरीके की ड्रेस बनाना बताऊंगी कि इसे किस तरीके से बनाना है। तो ये हमारा जीरो से लेके एक नंबर के लड्डू गोपाल को बहुत ही आराम से आ जाएगा। इसी तरीके की ड्रेस आज मैं बड़े साइज़ में आपको बताऊंगी। अगर आपको छोटे साइज़ में बनाना है तो आप मेरे को कमेंट कीजिएगा, मैं वो ये भी और सेम डिज़ाइन बनाना है तो मैं ये भी आपको बना के बताऊंगी ज़रूर, ठीक है। तो अभी देखिए ये मैं कम से कम तीन से चार नंबर के लड्डू गोपाल के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पे थ्री प्लाई की वूल है, नौ नंबर की मैंने यहाँ पे सिलाई ले रखी है और यहाँ पे मैंने सोलह फंदे डाल लिए हैं, ठीक है। सोलह फंदे सिंपल मैंने सिंगल धागे से डाले हैं। तो अब इसको इसी इसी डिज़ाइन में बनाएंगे और jali vali choli बनाऊंगी बनाऊंगी। तो मैंने ना तीन नंबर के laddu Gopal ki choli अपने चैनल में बता रखी है, लेकिन फिर भी आज मैं इसमें पूरा आपको बना के बताऊंगी कि कितनी लंबी choli हमें बनानी है, कितनी जाली डाल के, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो डिज़ाइन की जो पहली सिलाई है ये हमारा सीधी साइड है और इसको ना पूरा उल्टा उल्टा हमें इस तरीके से सीधी साइड से बना लेना है। दो कलर के कॉम्बिनेशन से बनाएंगे, इस तरीके से पूरा उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो इसी तरीके से उल्टी साइड से भी एक पूरा बना के कंप्लीट करना है। तो मैं ये दो सिलाइयाँ बना लेती हूँ उल्टी उल्टी पूरी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ सीधी साइड में कि हमें आगे क्या करना है। अब देखिए फ्रेंड्स सीधी साइड में आ गए हैं और अब आगे देखिए यहाँ पे अब हमें अपनी जाली डालने के लिए यहाँ पे पार्ट डिवाइस डिवाइड करने हैं। तो ये देखिए पहला फंदा हम यहाँ पे ऐसे उतार लेंगे और ये हमारा उल्टा बन जाएगा एक फंदा, ये हमारे बटन पट्टी के लिए हो जाएगा जो यहाँ पे हम टिच बटन फिर लगाते हैं। धागे को पीछे की तरफ करेंगे, एक फंदा यहाँ पे सीधा बना लेंगे। अब देखिए यहाँ से हम जाली डालना स्टार्ट करेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक जाली बनाएंगे यहाँ पे, फिर से धागा अपनी तरफ करते हुए जाली बनाते हुए सीधा फंदा बना रहे हैं यहाँ पे हम, ठीक है। एक फंदा बना लिया, एक फंदा और ये बाजू के लिए हो गया, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ तक के लिए बाजू के लिए हो गया, ठीक है, ये यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे हम अपना बैक पार्ट के लिए एक फंदा बना लेंगे, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और जाली डालते हुए एक और एक ये यहाँ पे जाली डाल देंगे। फिर यहाँ पे बाजू का पार्ट बनाएंगे, दो फंदे कर लिए, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पे एक जाली डालेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये फ्रंट के लिए हो गया, ठीक है। जाली डालते हुए यहाँ पे हमारे एक फंदा सीधा बना लिया हमने और ये एक फंदा उल्टा, धागा ऐसे पलट देंगे और यहाँ पे देखिए एक फंदा ऐसे लास्ट वाले फंदे को हर बार यहाँ पे हमें सीधा बनाना है।
इसे सीधा बनाते हैं ना तो ये देखिए कितनी बढ़िया यहाँ पे लाइन सी बन के आती है और बहुत अच्छा लगता है ये, ठीक है। अब ये उल्टी साइड पूरा उल्टा उल्टा बना लेती हूँ। फिर अब एक बार की जाली तो हमारी डल गई है, तीन जालियाँ हमें और बनाना है, ठीक है, जिसमें से ये जाली हम बनाते हैं फ्रेंड्स ताकि हमारे बाजू के फंदे जाली से फंदे बढ़ते हैं तो हमारी बाजू के फंदे हो जाते हैं और बैक पार्ट के लिए हो जाते हैं, ठीक है। तो ये ये सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बना लेती हूँ, फिर नेक्स्ट बार की सिलाई आपको दिखाती हूँ। सीधी साइड में आ गए हैं और अब यहाँ पे हम दूसरी बार जाली बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए पहला फंदा तो हम उतार लेंगे और ये ये दूसरा फंदा उल्टा बना लेंगे। धागा पीछे की तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा, ये हमारा जाली से जो हमने पहले सीधा बनाया था और ये वाला हमारा जाली से बढ़ा हुआ है फंदा, इसको भी सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पे एक जाली बना लेंगे, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पे भी एक जाली बनाएंगे और अब ये वाला एक, दो और ये तीन फंदे यहाँ पे हमारे बाजू के हमें यहाँ पे मिले, ठीक है। धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पे जाली के ऊपर जाली डाल देंगे, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पे एक जाली के ऊपर और जाली डाल देंगे। और ये देखिए एक फंदा ये सीधा बना लिया, दो, तीन, चार, ये बैक के पार्ट आ गए, ठीक है, ये बैक वाले फंदे का हो गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे दूसरी बाजू के लिए ये और एक ये, और अब देखिए दो जाली डालने के बाद तो इसको भी काउंट करें अगर जो हम, तो एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे यहाँ पे हमने सीधे बना लिए। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, एक जाली डालेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक जाली डालेंगे और ये हमारा जो जाली से फंदा बढ़ी हुई है, ठीक है। धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे, एक फंदा उल्टा बना लिया और लास्ट वाला दोनों साइड से ही फंदा हम इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है। और जब उल्टी साइड में आते हैं तो इसको हम ऐसे उतार लेते हैं फंदे को, देखिए ऐसे, और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बना देंगे। लास्ट वाले फंदे को फिर से हमें सीधा बनाना होता है, इससे हमारी चोटी बनती हुई आ जाती है ना, बहुत अच्छा लगता है। तो ये सिलाई मैं उल्टी बना लेती हूँ और अभी दो जालियाँ और बनानी है हमें, तो मैं एक जाली अभी डाल के आपको दिखाती हूँ और तो ये बना लूँ पहले। सीधी साइड में आ गए हैं और ये तीसरी बार की जाली बनाना है हमें। पहला फंदा उतार लेंगे, दूसरे फंदे को उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे की तरफ करेंगे। अब यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन फंदे सीधे हो गए। अब देखिए इसमें से हमें साफ साफ दिखाई देने लग जाता है, तो हमें जाली के ऊपर ही जाली डालनी होती है। ये देखिए एक जाली यहाँ पे बना ली, एक जाली बनाते हुए सीधा फंदा यहाँ पे बनाया है, तो देखिए इसको भी काउंट करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः फंदे यहाँ पे हमने सीधे बना लिए। धागा अपनी तरफ करेंगे। जब एक बार हम अपने पार्ट को ये सारे ना फंदे डिवाइड कर लेते हैं ना, तो फिर बहुत आसान हो जाता है। एक जाली यहाँ पे बना ली, एक जाली यहाँ पे बना ली। अब देखिए ये जाली बनाते हुए सीधा बनाया यहाँ पे, इसको भी काउंट करते हुए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे हमारे ये बैक पार्ट के आगे। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पे देखिए बाजू के लिए जाली बनाएंगे, एक, और ये दूसरी जाली। तो इसको काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे यहाँ पे भी हमारे बाजू के हो गए। धागा अपनी तरफ करके यहाँ पे फ्रंट के लिए अब जाली बनाएंगे इस तरीके से। और देखिए जो जाली से हमारे फंदे बढ़ते जा रहे हैं उनको हम सीधा बनाते जा रहे हैं। अब सिर्फ एक जाली और बनाएंगे हम, चार जाली बनाएंगे। तीन से चार नंबर के laddu गोपाल के लिए हमें ना यहाँ पे जो मैं जो जालियाँ काउंट कर रही हूँ, तो मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे देखिए ना ये जो जाली है ना, यहाँ पे जो जाली आती है एक दो तीन जाली हमारी बन गई, चार जालियाँ हमें बनानी होती है। तो चार नंबर के लड्डू, तीन से चार नंबर के laddu Gopal के लिए ड्रेस की choli जो है ना तो बहुत बढ़िया बन जाती है। तो अब मैं उल्टी साइड बना लेती हूँ और एक जाली यानी चार अपनी कंप्लीट कर लेती हूँ जाली, फिर आपको दिखाती हूँ। जाली बनाने के बाद उल्टी साइड कंप्लीट करूँगी, सीधी साइड से फिर जब हमें ना अपने बाजू के फंदे और बैक पार्ट फ्रंट पार्ट के फंदे डिवाइड करने हैं, घटाने हैं यहाँ पे, वो मैं आपको दिखाती हूँ करके। फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल हमारे ना अड़तालीस फंदे हैं। जो फंदे हमने सारे बढ़ाए तो अड़तालीस फंदे हो गए हैं। अब देखिए यहाँ पे हम अपना ये पहला फंदा, चार जाली हमारी कंप्लीट हो गई है, तो उसके बाद से हमारे यहाँ पे अड़तालीस फंदे होते हैं। अभी देखिए यहाँ पे अब हम घटाएंगे तो पहला फंदा उतार लिया, दूसरा फंदा उल्टा बना लेंगे, धागे को पीछे की तरफ करेंगे और ये देखिए एक फंदा सीधा बनाया, दो तीन चार पाँच, पाँच ये हो गए और दो ये हो गए, सात फंदे टोटल हो गए। अब यहाँ से ये हमारे बाजू वाले इस चोटी से लेके और यहाँ वाली चोटी तक ये हमारे बाजू के फंदे टोटल बारह फंदे। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं अपना दूसरा कलर लगाना चाहती हूँ, तो देखिए किस तरीके से बनाएंगे। इन बारह फंदों को पहले अपने ना इस क्रीम कलर से हम बना लेते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस ग्यारह बारह। अब देखिए बनाने के बाद ऐसे हमने पलट लिया है बारह फंदे को बनाने के बाद। और देखिए इसमें मैं ये वाला कलर लगाऊंगी, तो अपना ये इसको इस तरीके से यहाँ पे, अब यहीं से हम इसको घटाते हुए लेके जाएंगे यहाँ से उल्टे में। तो देखिए ये इस तरीके से लगा लेंगे, यहाँ पे अपना नेक्स्ट कलर ऐसे लगाएंगे, दो का एक करते हुए ये बारह फंदे हम यहाँ पे ऐसे घटा देंगे और इसको इसके साथ ऐसे दबाने की कोशिश करेंगे कि क्योंकि छोटा छोटा यहाँ पे हम धागा लगाते हैं ना तो ठीक नहीं लगता है, फिर ये निकला रहता है बाहर, इसको फिर क्रूसी की सहायता से हम अंदर तो कर सकते हैं लेकिन इस तरीके में ज़्यादा सही रहता है। तो ऐसे दो का एक दो का एक करते हुए ना ही ज़्यादा लूज़ और ना ही ज़्यादा टाइट, टाइट करेंगे तो ना हमारा ये पूरा खींच जाएगा। तो इस तरीके से करते हुए और इसको ऐसे अंदर दबाते हुए हम बारह फंदे बाजू वाले यहाँ पे घटा देंगे सारे, ऐसे करके।
दो कलर के कॉम्बिनेशन से ये हम ड्रेस बना रहे हैं। तो नीचे जब हम घेरा बनाएंगे तब ये कलर एक जगह लगाएंगे, पर ये थोड़ा सा बॉर्डर देना भी ना अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है इस ये लगाने के बाद से। तो यहाँ पे हम बारह फंदों को दो का एक करते हुए ऐसे बना लेंगे। यहाँ पे हमारे फ्रंट में दो, दो चार, दो छः और एक सात फंदे हैं। ऐसे करते हुए हमने यहाँ पे बना लिया। अब ये यहीं पे रहेगा, इसके साथ ही बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अब हम ये देखिए ये कुछ इस तरीके से आया है, बहुत ही अच्छा लगता है ये। आगे जब पूरा ड्रेस हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा तो बहुत ही बढ़िया लगता है। यहाँ पे ही इतना ही बड़ा धागा करके हम यहाँ पे कट कर लेंगे इसे। यहाँ पे कटर से मैंने अपना ये धागा काट लिया और ये देखिए अब ये बैक पार्ट के फंदे पूरे दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस, दस फंदे हमारे बैक पार्ट के हो गए यहाँ पे। और सेम जैसे हमने उस साइड का बनाया है ऐसे ही हमें यहाँ का भी बना लेना है। ऐसे हम बारह फंदे बना लेते हैं और उल्टी साइड में अपना नेक्स्ट कलर यहाँ पे लगाएंगे। ये देखिए बना लिया। अब यहाँ पे देखिए जब हमें घटाना है यहाँ पे ऐसे, तो हम अपना ये दूसरा कलर यहाँ पे लगा लेंगे ऐसे। ऐसे करते हुए हम अपना इसे घटा लेंगे। दो का एक, दो का एक करते हुए ये बारह फंदे हमें यहाँ पे घटा लेने हैं। इसको साथ के साथ हम दबाते जा रहे हैं। जो हमने ये लगाया, कहीं पे हमने गांठ वगैरह नहीं लगाई है, ऐसे ही हमने कर लिया है। ना तो ज़्यादा टाइट घटाना है और ना ही ज़्यादा लूज़ करना है, ठीक है। तो बारह फंदे बाजू के हो गए, दस फंदे बैक पार्ट के हो गए। ये देखिए यहाँ पे दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, एक फंदा और रह गया, इसको भी हम यहाँ पे घटा लेते हैं ऐसे। इसको भी इसके साथ ऐसे कर देंगे इसमें, क्योंकि ये तो बुन गया है हमारा पूरा, तो इसलिए इसमें कर दिया। और इसको हम यहीं पे ऐसे इतना धागा कट कर देंगे।
ये कुरुसी की सहायता से अंदर कर देंगे, या तो अभी जब उल्टी साइड में आएंगे ना तब यहाँ पे दबा सकते हैं इसे हम। अब ये देखिए ये हमारे फ्रंट के फंदे हैं, इनको हम, ये हमारा ये भी अपना क्रीम कलर का धागा लगा हुआ है, तो ये फ्रंट के फंदे इसी तरीके से आगे हम बना के सात फंदे कंप्लीट करेंगे। तो कितने हो गए, दो दो चार, और ये उल्टी साइड पूरी बना के कंप्लीट करती हूँ, फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा उल्टी साइड से मैंने कंप्लीट कर लिया घटाने के बाद। अब ये सीधी साइड है, तो देखिए एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, दूसरा फंदा उल्टा बना के अब बाकी फंदे यहाँ पे हम सीधे सीधे बना लेंगे। तो इस तरीके से ये सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा और फिर उल्टा, ऐसे करते हुए हम टोटल चार सिलाइयाँ बनाएंगे उल्टी सीधी की, यानी कि टोटल चार सिलाइयाँ हमें बनानी है। तो पहला वाला फंदा और दूसरा वाला फंदा जैसे हम उल्टा बना रहे थे उसी तरीके से ही बनेगा, ठीक है। ये देखिए ये हमारा बहुत अच्छा लग रहा है, ये इस तरीके से बॉर्डर मैंने यहाँ पे दे दिया। तो तो इसी तरीके से करते हुए ये चार सिलाइयाँ मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स कि इसके आगे हमें यहाँ पे क्या करना है, ठीक है। choli की लेंथ हमारी कंप्लीट हो जाएगी इतने में, तो ये बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स कि मैंने ना यहाँ पे क्या बोला है कि चार सिलाइयाँ उल्टी सीधी की हमें चार सिलाइयाँ बनानी है, ठीक है। तो देखिए पहली सिलाई तो ये मेरी लगभग कंप्लीट हो गई, दूसरी उल्टी साइड से, तीसरी फिर सीधी साइड से, चौथी फिर उल्टी साइड से, ठीक है। तो इतना मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये वाली सिलाई अब पूरी हमें उल्टी उल्टी बनानी है सीधी साइड से। उल्टा तक मैंने चार सिलाइयाँ यहाँ पे बनाई जितना मैंने आपको बताया, ठीक है। फिर पांचवी सिलाई हमारी ये सीधी साइड की जो है, तो ये हमें पूरा उल्टा उल्टा बनाना है। फिर इसके बाद हम अपना नेक्स्ट कलर लगा लेंगे, ये ये जो हमारा पर्पल कलर का है ये वाला। तो इस तरीके से उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, और फिर अपना ये वाला कलर हम लगाएंगे यहाँ पे। ऐसे। और अब ये हमारी choli कंप्लीट हो गई है, ये हमारी choli कंप्लीट है। अब ये वाला कलर लगाएंगे और इसके बाद फिर हम जाली बनाएंगे, तो वो हमारा घेरा के लिए होगा, ठीक है। तो ये choli की वीडियो मेरी ये कंप्लीट हो गई है तीन से चार नंबर के laddu गोपाल के लिए और पाँच नंबर के लिए भी, तीन चार पाँच। तीन नंबर के लिए हल्का लूज़ आ सकता है, तो आप यहाँ पे ना दो फंदे इसमें आप कम कर लें यहाँ पे ऊपर, जैसे मैंने इसमें अठारह फंदे डाले, सोलह फंदे डाले थे ऊपर, तो आप इसमें चौदह फंदे डाल लीजिए और फिर इसी तरीके से आप बनाइए जैसा मैंने आपको यहाँ पे बताया है। जाली आप चार ही दें, तो जैसे मैंने ये वाली जो जालियाँ बनाई है ना, ये वाली, तो ये जालियाँ आप चार ही बनाई बनाएं। जैसे देखिए एक दो तीन चार, तो ये बहुत ही आराम से जो है तो बन जाएगा। लेकिन ये ना उनके लिए भी आ जाएगा, तीन चार पाँच नंबर के लिए एकदम ये परफेक्ट है ये choli. तो आज की वीडियो में मैंने आपको choli बनाना बताया फ्रेंड्स। इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका ये वाला घेरा बनाना बताऊंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.